ये Antaryatra Sutra है। अंतर्यात्रा है इस जगत की काल्पनिक सत्ता को जानकर कल्पना की शुद्धता में प्रवेश। बहुत ही सुंदर सूत्र है। इस जगत की काल्पनिक सत्ता को जानकर कल्पना की शुद्धता में प्रवेश। ये जगत जैसा है वो बस एक कल्पना मात्र है। अतीत में हुए अनेक बुद्धों ने, मनीषियों ने इसको इसी कारण से कभी माया कहा, कभी भ्रम कहा, अवास्तविक कहा, क्योंकि ये सचमुच में हमारी ही कल्पना से उपजा है। ये वस्तुओं की बात नहीं है। लोग इसमें उलझ जाते हैं, क्या ये सामने जो पेड़ दिख रहे हैं, ये नदियां हैं, ये पहाड़ हैं, ये लोग हैं, ये काल्पनिक है? नहीं, वो हैं, लेकिन वो सचमुच में क्या है वो एक अलग विषय। हमारे लिए वो कुछ और हैं, वो हमारी ही कल्पना से कुछ के कुछ हैं। ये बड़ा ही शोध का विषय है। एक पेड़ भी किसी को सामने दिख रहा है तो हर व्यक्ति के लिए क्या वो एक ही है या हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग है? हम थोड़ी जांच पड़ताल करेंगे तो निश्चित ही हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग है, क्योंकि हर व्यक्ति ने अपनी कल्पना को उसमें अलग-अलग ढंग से आरोपित किया है। सूत्र कहता है कि पहले इस जगत की इस काल्पनिक सत्ता को हम जानेंगे, हम देखेंगे कि वो उतना वास्तविक नहीं है जितना हमने उसको माना है, क्योंकि हमारी कल्पना बदल जाती है, हमारे लिए हमारा संसार बदल जाता है। और जब हमें जानते हैं तब कल्पना की शुद्धता में प्रवेश करते हैं, जो प्योरिटी ऑफ इमेजिनेशन है। और वो क्या है कल्पना की शुद्धता? वो है हमारे भीतर की विशुद्ध सृजनात्मक शक्ति। कल्पनाएं अशुद्ध कब होती हैं? जब उनमें हमारी धारणाएं मिल जाती हैं, उनमें हमारे मत मिल जाते हैं, उनमें हमारे विश्वास मिल जाते हैं, उनमें हमारे पूर्वाग्रह मिल जाते हैं, हमारे जैसे भी अनुभव रहे हों अच्छे बुरे वो सब मिल जाते हैं। तो ये सब कुछ मिलकर ये जो मिश्रण बनता है वो उस कल्पना को एक नया ही रूप दे देता है। कोई किसी विचारधारा से प्रभावित है तो वो जब संसार को, लोगों को देखता है तो उस विचारधारा के अनुसार ही उनको अच्छा या बुरा मानता है। तो अच्छा और बुरा तो है नहीं, क्या अच्छा और क्या बुरा? हमने कल्पना को अशुद्ध बना दिया, उसमें बाहर से कुछ मिला दिया तो हमको वैसा दिखने लगा, वो एक काल्पनिक सत्ता थी। लेकिन अगर हम कल्पना की शुद्धता में आएंगे तो जो कि विशुद्ध सृजनात्मक शक्ति है, तो हम फिर उसका आनंद लेते हैं, हम को क्रिएटर हो जाते हैं, हम अस्तित्व की समग्रता के साथ सह सर्जक हो जाते हैं, हम सृजन करने वाले बन जाते हैं। और इस कल्पना की शुद्धता से ही विज्ञान पैदा होता है, कला पैदा होती, साहित्य पैदा होता है, अध्यात्म पैदा होता है, सब कुछ इसकी शुद्धता से, क्योंकि ये मूल शक्ति है, हम इस कल्पना के साथ ही विस्तार पाते हैं। लेकिन तब जब हम इसका जो कंटेमिनेशन है, इसमें बाहर से आ गई जो अशुद्धियां हैं, उनको जानकर रोक देते हैं। ये ऐसे ही है जैसे एक नदी बह रही है और उस नदी में हम तरह तरह के नाले गिरा दें, तरह तरह की गंदगी बहा दें, तो नदी तो रहेगी, लेकिन ना उसका पानी पीने योग्य रहेगा, ना स्नान करने योग्य रहेगा, तो नदी की उपयोगिता भी क्या रह जाएगी। कहने को वो बह रही है, लेकिन वो इतनी प्रदूषित हो गई है। तो कल्पना भी एक ऐसी ही नदी है जिसमें स्नान करके हम पुनरुज्जीवित हो सकते हैं, जिसका पानी पीकर हम प्राणवान हो सकते हैं, जीवंत हो सकते हैं, क्योंकि सब कुछ तो उस कल्पना की न, जो सत्ता है उससे रचा जाएगा, उसकी शक्ति से। लेकिन बस उसमें अशुद्धियाँ, ये नाले, ये गंदगी ना गिरने दें जो किसी भी पूर्वाग्रह, धारणा, मत, विश्वास से आती है, उसको हटा देना है। इसीलिए देखा जाए कि इस कल्पना की शुद्धता का उपयोग मनुष्य ना कर पाए। जितने भी धर्म बने जो एक अर्थ में संप्रदाय हैं, उन्होंने मनुष्य को अलग-अलग कल्पनाएं दे दी, ईश्वर की कल्पना और भी तरह-तरह की कल्पनाएं। तो व्यक्ति सचमुच में धार्मिक ना होकर वो एक धार्मिक कल्पना में होता है, क्योंकि जो उसकी किताब कहती है, जो उसकी व्याख्या है, जो उस कल्पना की शुद्धता की नदी में सब गिर गया है, उससे ही वो प्रभावित है। अन्यथा मनुष्य शुद्ध रूप से सृजनात्मक होगा, जो भी उसके कल्याण के लिए, हित के लिए बेहतर होगा, वो उस तरफ बढ़ जाएगा और वहाँ पर अपनी उस शुद्ध कल्पना शक्ति का उपयोग करेगा। और ये मानवीय जीवन की अप्रतिम उपलब्धि है, अगर वो कल्पना की शुद्धता में प्रवेश कर जाए तो वो ईश्वरीय हो जाता है। जैसे ईश्वर को हम सृजनकर्ता कहते हैं, तो इसीलिए क्योंकि वो शुद्धता से, समग्रता जो है, ईश्वर अर्थात समग्रता, शुद्धता से बह रही है। और हम भी जब अपने भीतर की उस शुद्ध सृजनात्मक शक्ति से जुड़ जाते हैं तो हम भी बहुत सृजनात्मक हो जाते हैं। और सबसे बड़ा सृजन यही है स्वयं का नवनिर्माण, स्वयं की सारी काल्पनिक सत्ता को हटाकर स्वयं की वास्तविक सत्ता में प्रवेश कर जाना।